Hello everyone, welcome back to my channel. क्या हम Pregnancy के दौरान अपने पहले बच्चे को Breastfeeding करा सकते हैं क्या? इससे जो बच्चा आपके पेट में पल रहा है उसको नुकसान तो नहीं होगा या फिर मदर को कोई नुकसान तो नहीं होगा? सारा डिटेल इस वीडियो में जानेंगे कि क्या आपको Breastfeeding करानी चाहिए Pregnancy के दौरान या फिर नहीं। तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो हो सकता है, लास्ट तक जरूर जुड़े रहें इस वीडियो में। देखिए, जब आप Breastfeeding कराती हैं और फिर से आप प्रेग्नेंट हो गई हैं तो इससे नुकसान हो सकता है आपके बच्चे को और आपको खुद को नुकसान हो सकता है। तो आप क्या करें जिससे कि नुकसान ना हो या फिर कम हो, क्या कर सकती हैं, इसके क्या उपाय हैं? देखिए, Breastfeeding के दौरान जब आप बच्चे को दूध पिला रही हैं और बच्चा आपका पेट में भी है तो आपकी बॉडी को एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है। तो आपको डाइट काफ़ी ज़्यादा सही लेनी है क्योंकि बच्चा भी ग्रो हो रहा है आपके पेट में और दूसरा बच्चा Breastfeeding भी कर रहा है पहला वाला। तो आपको एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है। डाइट में आपको फाइबर काफ़ी ज़्यादा ऐड करना है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए, हरी पत्तेदार सब्जियां हो गई, फ्रूट्स हो गए, रसीले फ्रूट्स और भी चीज़ें हो गई, ये चीज़ें आपको अपनी डाइट में शामिल करनी है। यानी कि आपको एक अच्छा न्यूट्रिशन लेना है जिससे कि बच्चे को, जो बच्चा पेट में ग्रो हो रहा है उसको कोई नुकसान ना हो, समय से पहले डिलीवरी ना हो। क्योंकि क्या होता है कि बच्चा इसमें कमज़ोर भी पैदा हो सकता है। जी, बच्चे को न्यूट्रिशन कम मिल रहा है, जितना आप ले रही हैं उतना न्यूट्रिशन बच्चे को नहीं जा रहा है, या फिर दोनों जगह आपका शिफ्ट हो जा रहा है न्यूट्रिशन, क्योंकि आप बच्चे को भी दूध पिला रही हैं, आपके गर्भ में भी बच्चा है, तो इसलिए न्यूट्रिशन पूरा भरपूर नहीं मिल पा रहा है, तो बच्चे का वेट कम हो सकता है। दूसरा इसमें नुकसान ये होता है कि समय से पहले भी डिलीवरी हो सकती है कुछ केस में। जी हाँ, तो इसलिए जितना जल्दी हो सके बच्चे को दूध छुड़वा दें। आप Breastfeeding करा रही हैं और प्रेग्नेंट हो गई हैं तो जितना जल्दी हो सके, पॉसिबल हो सके, आप बच्चे को दूध छुड़वा दें, जिससे कि आपको जल्दी डिलीवरी की समस्या ना हो, या फिर कुछ केस में मिसकैरेज भी हो सकता है, कम वजन का बच्चा पैदा होना, इस तरह की दिक्कत हो सकती है, या फिर मदर काफ़ी कमज़ोर हो जाती है कुछ केस में, तो इस तरह की दिक्कत ना आने पाए, इसलिए आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। जिसमें सबसे पहले ये चीज़ होती है कि सबसे पहले तो आपको दो साल बाद ही प्लान करना चाहिए। सेकेंड बेबी आपको दो साल, कम से कम दो साल बाद ही प्लान करना चाहिए, ताकि तब तक बच्चा भी जो दूध है वो छोड़ देता है, मदर मिल्क छोड़ देता है, काफ़ी चीज़ें ऊपर की लेना शुरू कर देता है, तो बच्चे को वही चीज़ दें। दूसरा, अगर बच्चा आपका छः महीने से ऊपर का है तब आप प्रेग्नेंट हो गई हैं, तो छः महीने के बाद भी बच्चे को ऊपर का खाना शुरू कर देते हैं, तो बच्चे को ऊपर का खाना दीजिए और दूध भी आप ऊपर का दे सकते हैं, जो फार्मूला मिल्क होता है वो आप दे सकते हैं। पहले से ही हैबिट में रखें बच्चे की कभी भी, क्योंकि इस चीज़ की आवश्यकता काफ़ी ज़्यादा पड़ जाती है टॉप फीड देने की। तो फार्मूला मिल्क आप पहले से ही रखिए, इस चीज़ को हैबिट में भी रखिए, क्योंकि कभी आपको कहीं जाना पड़ता है, बच्चे को आप किसी को दे के जाती हैं तो वहाँ पे बच्चा जो है रोएगा नहीं और आराम से जो फार्मूला मिल्क है वो ले लेगा। तो इसलिए आप बच्चे को अपना दूध छुड़ा के आप फार्मूला मिल्क पे शिफ्ट कर दीजिए। और भी चीज़ें छः महीने से ऊपर का है तो और भी चीज़ें लेना शुरू कर देता है बच्चा, तो उस चीज़ को आप बच्चे को दें और Breastfeeding जितना कम हो सके उतना दें, ताकि जो बच्चा पेट में है आपका उस पर कोई भी नुकसान ना हो, उस पर कोई भी असर ना पड़े और मदर की हेल्थ भी सही रहे, समय से पहले डिलीवरी ना हो, बच्चे का वजन सही हो, बच्चे की ग्रोथ अच्छे से हो, पूरा अच्छे से सब कुछ हो, डिलीवरी सही समय पे हो। इस तरीके से आप ध्यान रख सकती हैं कुछ बातों का। तो लास्टली यही कहूँगी, वैसे तो आप Breastfeeding करा सकती हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना होता है आपको न्यूट्रिशन का, अपना भी ध्यान रखना होता है, क्योंकि बॉडी इसमें एक्स्ट्रा आपकी मेहनत कर रही होती है तो काफ़ी टायर्ड आप महसूस करती हैं, तो आपको अच्छी डाइट लेनी चाहिए। तो डाइट सही लीजिए और जितना जल्दी हो सके Breastfeeding आप छुड़वाइए बच्चे को। बच्चा छः महीने से ऊपर का हो गया है तो ऊपर का दूध देना शुरू करें और ऊपर का जो भी खाना शुरू कराया बच्चे ने वो ज़्यादा से ज़्यादा दें, जिससे कि बच्चा आपका दूध आसानी से छोड़ सके, जिससे कि जो बच्चा पेट में पल रहा है उसके ग्रोथ पे कोई भी असर ना पड़े। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट में लिखें और इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो आगे भी देखते रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you, thanks for watching.